ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम गर्भवती महिला में लड़का होने के चार ऐसे लक्षणों की जानकारी देंगे। अगर आपने एक बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो ये लक्षण आप में जरूर देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इन लक्षणों को हमारे गांव की दादी नानी भी बिल्कुल सही मानती हैं। इन लक्षणों के द्वारा ही वो गर्भवती महिला को मतलब बता देती थी कि भाई आपको लड़का होगा या लड़की होगी। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, इस लक्षण को देखिए, जिस महीने में हम आपको बता रहे हैं उसी महीने में देखना है। यानी अगर आपका प्रेगनेंसी का दूसरा या तीसरा महीना चल रहा है और आपको देखिए सुबह जगते ही जैसे आप कुछ खाते पीते हैं, आपका जी घबरा रहा है, आपको उल्टी जैसा हो रहा है, यानी आपको मॉर्निंग सिकनेस हो रही है, यानी आप कुछ भी खाते पीते हैं तो आपको उल्टी हो जाती है या उल्टी जैसा हो रहा है या घबराहट बहुत ज़्यादा हो रही है, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको दूसरे तीसरे महीने में कुछ भी खाने पीने में कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है, यानी कोई भी चीज़ आप खा रही हैं तो आप आराम से खा पा रही हैं, आपको कोई भी घबराहट नहीं हो रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का ही माना जाता है और ये हमारे बड़े बुजुर्ग भी इस लक्षण को बिल्कुल सही मानते हैं। अगला लक्षण है दोस्तों, आप इस लक्षण को देखिए आपको पूरी प्रेगनेंसी के दौरान ही नोटिस करना है, चाहे आपका प्रेगनेंसी का कोई भी महीना चल रहा है, तीसरा चौथा, और आप मतलब अपने आप को बहुत ज़्यादा एक्टिव महसूस करती हैं, आपको थकावट महसूस नहीं होती है, यानी थकान महसूस नहीं होती कोई भी काम करने में, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है और अधिकतर ये गर्भवती महिलाओं में बिल्कुल सही भी निकलता है। वहीं पर अगर आपको अपनी पूरी प्रेगनेंसी के दौरान आलस बहुत ज़्यादा आता है, चिड़चिड़ापन रहता है, नींद बहुत ज़्यादा आती है, तो ये साइन देखिए लड़की होने का ही माना जाता है और ये हमारे बड़े बुजुर्ग भी इस लक्षण को देखकर बताते हैं कि आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव किया है। तीसरा लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों। अगर गर्भवती महिला का दूसरा या तीसरा महीना चल रहा है और आपको अपने चेहरे पर बहुत ज़्यादा कील मुहासे नजर आ रही है, आपका फेस पहले से डल हो गया है, डार्क हो गया है, यानी आपको पहले से अपना चेहरा काला दिखाई दे रहा है, अपने चेहरे पर अनचाहे बालों की ग्रोथ ज़्यादा दिखाई दे रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं अगर आपको अपने आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स नज़र आ रहे हैं या अपने चेहरा पहले से ज़्यादा डार्क नज़र आ रहा है या आपके चेहरे पर पहले से ग्लो कम हो गई है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का ही माना जाता है। वहीं पर अगर आपके चेहरे पर इस तरह से कोई भी मतलब चेंजमेंट नहीं आया है, आपका चेहरा पहले से अधिक ग्लो कर रहा है, शाइन कर रहा है, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, ये दादी का खुद का एक्सपीरियंस है। उनकी प्रेगनेंसी के दौरान उन्हें छाछ बहुत ज़्यादा पसंद थी। छाछ से बना हुआ रायता, मतलब दही, छाछ, लस्सी, यानी छाछ से बनी हुई कोई भी चीज़ होती थी तो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आती थी। चाहे वो छाछ दो दिन पुरानी क्यों ना हो, तब भी उन्हें कितनी भी खट्टी छाछ हो, उन्हें छाछ पीना बहुत ज़्यादा पसंद था और उनको बेबी बॉय ही हुआ। तो दोस्तों, ये भी एक लक्षण माना जा सकता है कि अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान छाछ या दही से बनी हुई चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, यानी दही या छाछ पीना आपको बहुत अच्छा लगता है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है।
अगला लक्षण और आखिरी लक्षण है दोस्तों, वो है गर्भवती महिलाओं के बाल। देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान हर गर्भवती महिला के बाल थोड़े बहुत झड़ते हैं, लेकिन अगर आपको दूसरे और तीसरे महीने में अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा रूखे हो गए हैं, तो ये लड़की होने का लक्षण माना जाता है। वहीं पर दूसरे तीसरे महीने में अगर आपके बाल बहुत कम झड़ रहे हैं या आपके बाल बहुत जैसे घने हो गए हैं या आपके बालों में बहुत अधिक आपको शाइन दिखाई दे रही है या आपके बाल बहुत अच्छे हो गए हैं पहले से, तो ये साइन देखिए लड़का होने का ही माना जाता है। तो दोस्तों, ये हमने चार आपको सटीक लक्षण बताए हैं। इन लक्षणों से आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। दोस्तों, वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को।